So guys welcome back to micro classes. हमारी मेरठ यूनिवर्सिटी और सहारनपुर यूनिवर्सिटी की B.Ed 1st year की क्लासेज चल रही हैं। आज का हमारा टॉपिक है Overhead Projector, जिसे हम OHP भी बोलते हैं। अब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो लॉन्ग क्वेश्चन में आता है। एक तो सीधा सीधा सा आपके पेपर में पूछ लेंगे OHP क्या होता है, उसकी कार्य प्रणाली में महत्व बताइए, या फिर इस तरह से भी ये क्वेश्चन आपके पेपर में आ जाता है, किसी एक सहायक सामग्री का विस्तृत रूप से वर्णन कीजिए, तब आप वहां पर भी OHP का वर्णन कर सकते हैं क्योंकि एक सहायक सामग्री है टीचिंग एड है। तब OHP क्या होता है, क्या इसकी कार्य प्रणाली होती है, क्या इसका महत्व होता है, वह सब हम इस सेशन में कवर करने वाले हैं। OHP, इसकी Full Form होती है overhead projector. Overhead projector, इसे हम overhead projector ही बोलते हैं। हिंदी में इसे हम सिरोपरी प्रक्षेपी बोल देते हैं। मोस्टली आपको इंग्लिश में देखने को मिलता है, कहीं पर भी लिखा हुआ मिले overhead projector, overhead projector या फिर OHP आपको इस तरह से पेपर में देखने को मिलेगा। सिरोपरी प्रक्षेपी बहुत कम देखने को मिल सकता है आपके पेपर में अगर आया तो। तो इसे हम Overhead Projector बोलते हैं। क्यों बोलते हैं इसे हम Overhead Projector? क्योंकि इसका जो प्रोजेक्शन होता है वो जो हमारा टीचर होता है, प्रोजेक्शन करने वाला होता है, जो टीचर होता है हमारा, उसके सर के ऊपर बनता है। ये हमारा OHP है। सबसे पहली बात तो यही है, हमारा OHP है, ये ऐसा कुछ यंत्र होता है। देखो हमारे जो होते हैं प्रोजेक्टर में कई तरह के होते हैं। LED प्रोजेक्टर वगैरह के बारे में आपने देखा होगा, सुना भी होगा। जो स्मार्ट क्लासेज आजकल हैं वहाँ पर LED प्रोजेक्टर लगा होता है, छत पर लगा होता है बीच में क्लास के। तो ये पुराने टाइम का प्रोजेक्टर था, ये कुछ ऐसा प्रोजेक्टर था, इसे ही हम OHP बोलते हैं। अब इसे OHP क्यों बोलते हैं? हमारा टीचर यहाँ पर खड़ा होकर लेक्चर लेता है, क्लास को पढ़ाता है, तब इसका जो प्रोजेक्शन होता है वो टीचर के सर के ऊपर बनता है। तो बच्चे जो देखते हैं टीचर के सर के ऊपर देखते हैं, जो चित्र टीचर प्रोजेक्शन करना चाहता है किसी चित्र का, तो वो प्रोजेक्शन टीचर के सर के ऊपर बनता है। इस वजह से इस प्रोजेक्टर को हम Overhead Projector बोलते हैं, क्योंकि इसका प्रोजेक्शन टीचर के सर के ऊपर बनता है। अब इसकी बात करते हैं OHP ये होता क्या है, काम कैसे करता है। देखो ये OHP होता है, इस तरह का यंत्र होता है, कुछ बिजली से चलता है। इसमें यहाँ पर नीचे एक बल्ब लगा हुआ होता है, बल्ब से बहुत तेज रोशनी निकलती है। यहाँ पर हम अपना वो ट्रांसपेरेंसी वो रख देते हैं पेपर, जिसका हमें प्रोजेक्शन करना होता है किसी पर्दे पर, उसे हम ट्रांसपेरेंसी बोलते हैं। यहाँ पर हम अपना वो पेपर रखते हैं जिसका प्रोजेक्शन हमें करना होता है। नीचे बल्ब लगा हुआ होता है, वो बल्ब लाइट काफ़ी तेज़ लाइट प्रदान करता है। वो लाइट यहाँ से होते हुए इस लेंस में लगती है, इस दर्पण में लगती है और यहाँ से होकर सीधा प्रोजेक्शन यहाँ पर पड़ जाता है। इस तरह से OHP काम करता है। बल्ब होता है, उसमें से लाइट निकलती है, यहाँ पर हम अपनी ट्रांसपेरेंसी रख देते हैं, अपना पेपर रख देते हैं जिसका हमें प्रोजेक्शन करना है। तो वो जो लाइट है उस पेपर से होते हुए, लेंस से होते हुए, दर्पण से होते हुए सीधा यहाँ हमारे किसी पर्दे पर पड़ जाती है, और जिससे जो हमारे पास छोटी सी चीज़ है उसका एक हम बड़ा प्रोजेक्शन प्राप्त कर लेते हैं। इस तरह से ये OHP हमारा ये प्रोजेक्टर काम करता है। आसान भाषा में ये एक तरह का प्रोजेक्टर ही होता है। अब इसके बारे में पढ़ते हैं।
प्रोजेक्टर विभिन्न प्रकार के होते हैं जिनका प्रयोग शिक्षा में किया जाता है, जैसे ओवरहेड प्रोजेक्टर OHP बोलते हैं हम, स्थिर प्रोजेक्टर होता है, एक एलईडी प्रोजेक्टर होता है आदि। इसमें से ओवरहेड प्रोजेक्टर एक बहुत ही प्रसिद्ध प्रोजेक्टर है। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, यह वह प्रोजेक्टर है इसमें दर्शाई जाने वाली सामग्री दर्शाने वाले के सर के ऊपर पीछे बनती है। तो दर्शाने वाला यहाँ पर खड़ा है तो उसके सर के ऊपर बनेगी, उससे पीछे बनेगी, इसी वजह से इसे हम ओवरहेड प्रोजेक्टर बोलते हैं। ओवरहेड प्रोजेक्टर को अध्यापक अपनी कक्षा में अपनी मेज पर रखकर प्रयोग कर सकता है। तो ये हल्का होता है, आसान होता है इसको कैरी करना। एक टीचर क्या कर सकता है, अपनी मेज पर ही रख सकता है जहाँ पर वह लेक्चर ले रहा है। जब भी आवश्यकता होती है अध्यापक OHP द्वारा अनुदेशन सामग्री को पर्दे पर प्रक्षेपित कर सकता है, प्रोजेक्शन। तो अनुदेशन सामग्री मतलब जो हमारे पास पेपर है जिसको हम पढ़ाना चाहते हैं बच्चों को, तो उस पेपर का, उस अनुदेशन सामग्री का हम प्रोजेक्शन किसी पर्दे पर कर सकते हैं, क्योंकि जो हम प्रक्षेपण प्रोजेक्शन करते हैं वो किसी सीट पर ही करते हैं, पर्दे पर ही करते हैं और अपना कार्य आसान बना सकते हैं। इस प्रोजेक्ट द्वारा ट्रांसपेरेंसीज का प्रयोग करके सूचनाओं को पर्दे पर प्रक्षेपित किया जाता है। इसके लिए शिक्षण से पहले ही ट्रांसपेरेंसीज बनानी पड़ती है, जिन्हें हाथ से भी बनाया जा सकता है। तो ये होती है हमारी ट्रांसपेरेंसीज। एक ट्रांसपेरेंट पेपर होता है OHP का, अलग से आता है। OHP का एक ट्रांसपेरेंट पेपर है जिसे हम ट्रांसपेरेंसी बोलते हैं। ये ट्रांसपेरेंट होता है तो इसमें हम ब्लैक पेन से जो भी लिखना होता है हमें वो लिख सकते हैं। तो जब ये ट्रांसपेरेंट है और इस ट्रांसपेरेंट पेपर को हम यहाँ पर रखते हैं, ये ग्लास होता है ऊपर ग्लास, ग्लास में से नीचे से लाइट निकलती है, वो बल्ब में से निकलती है। तब ये ट्रांसपेरेंट ट्रांसपेरेंट पेपर को हम यहाँ पर रखते हैं तो ये जो ब्लैक डार्क कलर है ये लाइट को रोक लेता है और जहाँ पर हमारा ट्रांसपेरेंट है वहाँ से लाइट निकल जाती है। तो इस वजह से ये प्रोजेक्शन हमें इस पेपर पर प्राप्त हो जाता है। तो ट्रांसपेरेंट एक पेपर होता है जिस पर हमें कोई भी डायग्राम, कोई भी चार्ट, कोई भी पिक्चर जो भी हमें बच्चों को दिखानी होती है वो हम इन ट्रांसपेरेंसीज पर पहले से ही घर से बनाकर लाते हैं, OHP का क्लास में प्रयोग करते हैं और इस पर ये जो हमारा ग्लास लगा हुआ है इसे एपर्चर बोलते हैं और एपर्चर पर अपनी ट्रांसपेरेंसी को रखते रहते हैं और उनका प्रोजेक्शन यहाँ पर पर्दे पर मिलता रहता है। तो इससे बच्चों के सामने वो जो ट्रांसपेरेंसी छोटी है वह बड़ी दिखने लगती है, तो बच, सभी बच्चों से आसानी से देख सकते हैं। टीचर को अगर किसी चीज़ को हाईलाइट करना है तो टीचर यहाँ पर पर्दे पर भी हाईलाइट कर सकता है कि इस लाइन को देखो, या फिर अपने पेन को लेकर यहाँ पर भी हाईलाइट कर सकता है कि इस लाइन को देखो, क्योंकि टीचर जो चीज़ यहाँ पर करेगा वो पर्दे पर ही दिखेगी उसे। तो ये जो ट्रांसपेरेंसी होती है, ये ट्रांसपेरेंट सीट, ये हमें पहले ही अपने घर पर बैठकर बनानी पड़ती है कि इनकी हमें हेल्प लेनी है, आज की क्लास में इनकी सहायता से हमें पढ़ाना है। तो कक्षा में इन्हें हम इतनी आसानी से नहीं बना सकते, घर पर बनाकर लाना ज़्यादा बेहतर होता है।
समस्त प्रोजेक्टर में OHP सबसे सरल होता है। इसका प्रयोग करने में शिक्षक को कोई परेशानी नहीं होती। इसकी सहायता से 18 मल्टीप्लाई बाय 22.5 सेंटीमीटर की ट्रांसपेरेंसी का 1.5 मल्टीप्लाई बाय 1.5 मीटर के आकार करके हम पर्दे पर देख सकते हैं। ये जो ट्रांसपेरेंसी होती है हमारी, इसका आकार कितना होता है? 18 मल्टीप्लाई बाय 22.5 ट्रांसपेरेंसी का आकार इतना होता है। और इसको हम कितना बड़ा करके देख सकते हैं? ये 18 मल्टीप्लाई बाय 22.5 सेंटीमीटर है। 18 गुना साढ़े बाईस सेंटीमीटर आकार की ट्रांसपेरेंसी का हम 1.5 मल्टीप्लाई बाय 1.5 मतलब डेढ़ गुना डेढ़ मीटर के पर्दे पर देख सकते हैं इसका आकार। तो 18 गुना साढ़े बाईस सेंटीमीटर ट्रांसपेरेंसी का आकार हम डेढ़ गुना डेढ़ बड़ा तक कर सकते हैं, इतना बड़ा आकार हम OHP के द्वारा कर सकते हैं। अब OHP की संरचना देखते हैं, OHP में क्या क्या होता है। देखो ये OHP होता है, तो ये रियल OHP होता है और ये मैंने इसकी कार्यप्रणाली भी लिख बताई हुई है, दर्शाई हुई है यहाँ पर पिक्चर के द्वारा कैसे ये कार्य करता है OHP। तो OHP की संरचना मतलब OHP के मुख्य भाग कौन कौन से होते हैं। सबसे पहला तो होता है कैबिनेट। कैबिनेट हमारा ये होता है मेन बॉक्स OHP का। कैबिनेट में क्या क्या लगा हुआ होता है? हमारा बल्ब लगा हुआ होता है, एक फैन लगा हुआ होता है इस बल्ब को ठंडा करने के लिए, ज़्यादा गर्मी ना हो जाए हमारे कैबिनेट में, ठंडा करने के लिए एक होल्डर लगा हुआ होता है। तीन चीज़ ही होती है कैबिनेट में, एक होल्डर होता है, होल्डर में बल्ब लगा होता है और एक फैन लगा होता है। यह मुख्य रूप से 39 मल्टीप्लाई बाय 32.5 मल्टीप्लाई बाय 26.5 सेंटीमीटर आकार का होता है। देखो इसका आकार निश्चित नहीं है, लेकिन ज़्यादातर हम इसी आकार का यूज करते हैं। आकार का स्टील या प्लास्टिक का बना हुआ एक बॉक्स होता है, जिसका आकार प्रोजेक्टर की क्षमता पर निर्भर करता है। जितना बड़ा ये होगा, जितना बड़ा बल्ब वगैरह हम इसमें रखेंगे, उतनी ही हमारा प्रोजेक्टर पावरफुल हो जाएगा। तो इसका आकार तो प्रोजेक्टर की क्षमता पर निर्भर करता है, जितना बड़ा आकार इसका उतना ही तगड़ा हमारा प्रोजेक्टर होगा, लेकिन जनरली हम इस आकार का लेते हैं। इसमें एक फैन लगा हुआ होता है, एक प्रोजेक्शन लैंप होता है, मतलब बल्ब होता है, प्रोजेक्शन लैंप बल्ब बोल देते हैं आसान भाषा में इसे हम। और पावर असेंबलिंग होती है, पावर असेंबलिंग मतलब पावर वगैरह आती है इसमें फैन में और वगैरह वगैरह वायर वगैरह होते हैं कुछ। इसके ऊपर 25 गुना 25 सेंटीमीटर का एक पारदर्शी शीशा लगा होता है, जिस पर ट्रांसपेरेंसीज को रखा जाता है, इसे एपर्चर बोलते हैं। ये जो बॉक्स होता है हमारा कैबिनेट, इसके ऊपर एक शीशा लगा हुआ होता है 25 गुना 25 सेंटीमीटर के आकार का। ये रहा वह शीशा 25 गुना 25 सेंटीमीटर के आकार का। शीशा क्यों लगा हुआ होता है? क्योंकि नीचे से जो लाइट निकलेगी वो शीशे में से बाहर आ जाएगी, इस वजह से हम शीशा लगा कर रखते हैं। और इसके ऊपर ही हम अपनी ट्रांसपेरेंसी को रखते हैं, उस पेपर को रखते हैं जिसका हमें प्रोजेक्शन करना होता है, और इसे हम क्या बोलते हैं? एपर्चर बोलते हैं, एपर्चर। प्रोजेक्शन लैंप, OHP में एक प्रोजेक्शन लैंप भी होता है, ये प्रोजेक्शन लैंप होता है, इसमें बल्ब का एक होल्डर होता है और एक बल्ब लगा हुआ होता है। प्रोजेक्शन बल्ब और बल्ब होल्डर का संयुक्त उपकरण प्रोजेक्शन लैंप कहलाता है। OHP में हम किस प्रकार का बल्ब यूज करते हैं? जनरली 600 वोल्ट का करते हैं और 240 वोल्ट का करते हैं जनरली। बाकी अगर हम बड़ा करें लगाएंगे बल्ब, बड़ा बल्ब प्रयोग करेंगे तो OHP की कार्यप्रणाली, कार्यक्षमता बढ़ जाएगी।
ठंडा करने की व्यवस्था मतलब इसमें एक फैन भी लगा हुआ होता है जो हमारे कैबिनेट को ठंडा करता है। हेलोजन बल्ब, ये हेलोजन बल्ब होता है। हेलोजन बल्ब से जो गर्मी उत्पन्न होती है वो कैबिनेट को गर्म कर देती है और इससे हमारा जो ये मिरर है इसके भी शीशा लगा हुआ है, ये दर्पण जो भी आप कहना चाहिए शीशा होता है, दर्पण तो नहीं होता है, तो इसके भी टूटने का एक हमारा खतरा बना रहता है। इसके लिए हम एक फ़ैन लगाते हैं अपने OHP में, इसमें कैबिनेट में, जो अंदर की गर्मी को बाहर फेंकता रहता है, जिससे ज़्यादा गर्म नहीं होता हमारा कैबिनेट। अब नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट पार्ट है हमारा फोकस व्यवस्था। अब फोकस करने की भी इसमें एक व्यवस्था होती है। ये हमारा एक स्टैंड लगा हुआ होता है, उस स्टैंड में हमारे एक लेंस लगा हुआ होता है और एक दर्पण लगा हुआ होता है। तब यहाँ से लाइट निकलती है बल्ब से और इस लेंस में से और इस दर्पण में से होते हुए वो हमारे पर्दे पर चली जाती है। तो इस पर्दे पर अगर सही नहीं आ रही तो हम इसे ऊपर नीचे कर सकते हैं, जो हमारा दर्पण है इसे ऐसे हिला सकते हैं। तो इसमें फोकस करने की भी व्यवस्था होती है, हमारी फोकस व्यवस्था। शीशे की प्लेट से निकलने वाले प्रकाश को पर्दे या स्क्रीन पर केंद्रित करने के लिए व स्पष्ट प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए OHP में एक प्रोजेक्शन हेड होता है। इसे हम प्रोजेक्शन हेड बोलते हैं, मतलब प्रोजेक्शन करने वाला हेड जो प्रोजेक्शन करेगा। यह एक फ्रेम में कसा हुआ होता है। इस प्रोजेक्शन हेड में क्या लगा हुआ होता है, एक तो मिरर होता है, दर्पण, ये रहा हमारा दर्पण जिससे लाइट रिफ्लेक्ट होगी। एक लेंस होता है जो फोकस करने में व्यवस्था करता है, लाइट का आकार बड़ा छोटा कर देता है लेंस। तो यह एक फ्रेम में कसा हुआ होता है जो स्टैंड से जुड़ा होता है। ये हमारा फ्रेम हुआ, ये हमारा स्टैंड हुआ। ये स्टैंड एक कोने पर लगा हुआ होता है हमारे कैबिनेट के। प्रोजेक्शन हेड को प्रति प्रोजेक्शन हेड द्वारा प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए स्पष्ट रूप से उसे ऊपर नीचे खिसका सकते हैं हम और स्पष्ट प्रतिबिंब प्राप्त कर सकते हैं। तो ये हमारा प्रोजेक्शन हेड हुआ। नेक्स्ट है हमारा पर्दा। पर्दे की भी जरूरत पड़ती है हमें OHP में, क्योंकि पर्दे पर ही हमारा स्पष्ट रूप से प्रतिबिंब प्राप्त होता है। और सफ़ेद रंग का हम पर्दा लेते हैं क्योंकि हमारे ट्रांसपेरेंसीज पर हम जो शब्द लिखते हैं वो ब्लैक कलर से लिखते हैं, तो सफ़ेद पर्दा होता है, ब्लैक कलर स्पष्ट दिख जाता है उसमें। नेक्स्ट है हमारा स्विच। OHP में तीन स्विच लगे होते हैं, देखो एक दो ये तीन, तीन स्विच होते हैं। एक तो होता है हमारा मेन स्विच जो हमारे OHP तक लाइट लेकर आता है, एक होता है हमारा स्विच फैन के लिए और एक स्विच होता है हमारा बल्ब के लिए। तो तीन स्विच होते हैं OHP में। एक स्विच हमारे यंत्र को बिजली से जोड़ता है, दूसरा पंखे को चलाने के काम आता है और तीसरा हमारे प्रकाश की व्यवस्था के लिए काम आता है। तो ये हमारे OHP के भाग होते हैं। पूछ लिया जाता है संरचना कैसी होती है हमारे OHP की। सबसे पहले तो इसमें एक हमारा वो होता है कैबिनेट। कैबिनेट में हमारी ये सारी चीज़ें होती हैं, बल्ब वगैरह होता है, फैन होता है और उसका एक होल्डर भी होता है बल्ब का। कैबिनेट के ऊपर ही शीशा लगा हुआ होता है, पच्चीस गुना पच्चीस इसका आकार होता है, ये आकार आपको याद रखना होगा। उसके बाद हमारे एक प्रोजेक्शन हेड होता है जिसमें एक दर्पण लगा हुआ होता है, ये आप दर्पण देख सकते हैं, इसमें लेंस लगा हुआ है, ये लेंस लगा हुआ है। तो इसे हम ऊपर नीचे कर सकते हैं, दर्पण को भी ऐसे कर सकते हैं जिससे कि हम स्पष्ट प्रतिबिंब प्रतिबिंब को फोकस कर सके। ये फोकस व्यवस्था बोलते हैं, इसे हम प्रोजेक्शन हेड बोलते हैं। तो एक हमारा पर्दा होता है और इसके साथ ही हमारा एक स्विच वगैरह भी होते हैं। तो ये हमारी संरचना होती है OHP की। अब OHP की कार्य प्रणाली की बात करते हैं, OHP कार्य कैसे करता है।
देखो, सबसे पहले तो हम फैन चलाते हैं क्योंकि अंदर जो कोई गर्मी होगी वो बाहर निकल जाएगी। फैन चलाने के बाद हम अपना बल्ब ऑन करते हैं। बल्ब बल्ब ऑन हो जाने के बाद हमारी लाइट इस तरह से पड़ने लगती है। उसके बाद हम यहाँ पर जो हमारा एपर्चर है इस पर अपने ट्रांसपेरेंसी को रखते हैं जिसका हमें प्रोजेक्शन प्राप्त करना है। तो उस ट्रांसपेरेंसी को हम यहाँ पर रख देते हैं, तो ये लाइट उस ट्रांसपेरेंसी से होते हुए ऊपर जाती है, तो लाइट ऐसे फैल जाती है। ये ऐसा नहीं है लाइट इस प्रकार लेंस पर स्पष्ट होगी, स्पष्ट रूप से लेंस पर ही जाएगी तो लाइट तो सीधी जाएगी, लेकिन कुछ लाइट जो लेंस को मिलती है, लेंस उसे केंद्रित कर देता है हमारे दर्पण पे, और दर्पण पे केंद्रित करने के बाद दर्पण उसका रिफ्लेक्शन डालता है हमारे पर्दे पर। तो जो ट्रांसपेरेंसी हमारी छोटी सी थी वो ट्रांसपेरेंसी अब हमारे पास इतने बड़े पर्दे पर मिल गई। तो छोटी सी चीज़ को हम बड़ा करके देख सकते हैं और यही काम हमारे प्रोजेक्टर का होता है। तो इस प्रकार हमारा प्रोजेक्टर काम करता है। सबसे पहले हम यंत्र तथा पर्दे को अच्छी तरह से साफ करते हैं अगर हमें प्रोजेक्ट OHP का यूज करना है तो इसकी सफाई वगैरह करेंगे, पर्दे की सफाई वगैरह करेंगे। उसके बाद हम यंत्र को विद्युत से जोड़ेंगे क्योंकि लाइट की जरूरत होती है, मतलब इसका स्विच ले जाकर विद्युत में लेकर जाएंगे और उस इसका जो बिजली वाला स्विच है वो ऑन करेंगे। उसके बाद सबसे पहले हम फैन का स्विच ऑन करेंगे, जो गर्मी है बाहर निकल जाए। उसके बाद हम बल्ब वाला स्विच ऑन करेंगे। उसके बाद हम ट्रांसपेरेंसी को एपर्चर पर रखेंगे जिसका हमें प्रोजेक्शन प्राप्त करना है। उसके बाद लेंस व दर्पण को खिसकाकर हम समायोजित कर लेंगे जिससे कि हमें स्पष्ट रूप से प्रतिबिंब प्राप्त हो जाए। उसके बाद हम अलग अलग ट्रांसपेरेंसी रखकर अलग अलग प्रोजेक्शन प्राप्त कर सकते हैं और अपना शिक्षण कार्य पूर्ण कर सकते हैं। कार्य की समाप्ति पर हम सबसे पहले बल्ब को ऑफ करते हैं क्योंकि अंदर गर्मी होती है, और फैन को जब ऑफ करते हैं जब यह OHP हमारा बिल्कुल ठंडा हो जाता है। तो इस प्रकार हम OHP का प्रयोग करते हैं अपनी क्लास में, आसानी है। अब OHP के लाभ देखते हैं, OHP के क्या क्या लाभ होते हैं। देखो, ये OHP होता है एक तरह से प्रोजेक्टर होता है, तो जो प्रोजेक्टर के लाभ है OHP के होते हैं वो आप लिख सकते हैं। सबसे पहला लाभ है इसका, इसका प्रयोग करते समय शिक्षक का चेहरा सदैव कक्षा के सम्मुख रहता है जिससे वह इंटरेक्शन कक्षा के साथ कर सकता है। तो यहाँ पर टीचर खड़ा होता है हमारा, तो क्लास की तरफ देखता है वह और यहाँ से ट्रांसपेरेंसी बदलता है, तो वह क्लास की तरफ देखता रहता है, ट्रांसपेरेंसी बदलता रहता है और पढ़ाता रहता है। कहीं पर उसे फोकस करना होता है छात्रों को कि इस पैराग्राफ को देखिए, तो वह किसी भी एक पेन से ट्रांसपेरेंसी पर ही निशान लगा सकता है, अपनी पेन से इंडिकेट कर सकता है। तो वो परछाई यहाँ पर भी दिखेगी, तो बच्चों को पता चल जाएगा टीचर कहाँ पर हमें दर्शाना चाहता है, कहाँ पर हमारा फोकस करना चाहता है। तो टीचर क्लास को देखता रहता है, इसका ही फायदा होता है। कम अगर दूरी कम है तब भी इससे हम अधिक बड़ी तस्वीर प्राप्त कर सकते हैं। तो देखो कितनी कम दूरी है, कम दूरी होने पर भी, कक्षा का आकार छोटा वगैरह होने पर भी हम अच्छी तस्वीर प्राप्त कर सकते हैं इससे। इसके प्रयोग से शिक्षक छात्रों का ध्यान विषय वस्तु पर केंद्रित करने में सफल रहता है। तो इससे हम छात्रों का जो ध्यान होता है वो हम अपने टॉपिक पर कंसंट्रेट कर सकते हैं, ला सकते हैं। इसके प्रयोग से शिक्षक छात्रों की अनुक्रिया को देख सकते हैं। वही बात है, शिक्षक का चेहरा इस तरफ होता है तो छात्र क्या कर रहे हैं वो शिक्षक देख सकता है। इसको छात्रों एवं कक्षा कक्ष की आवश्यकताओं के अनुरूप बंद या चालू किया जा सकता है। तो ऐसा नहीं है कि इसे हमें चालू करके ही रखना पड़ेगा, टाइम लगता है चालू करने में या बंद करने में।
तो जब मर्जी हो हम इसका स्विच ऑफ कर सकते हैं, जब मर्जी हो इसका स्विच ऑन कर सकते हैं। तो तुरंत इसकी सेवा उपलब्ध होती है हमें, जब हमें आवश्यकता होती है तो इसे चालू कर सकते हैं, जब आवश्यकता नहीं होती तो हम इसे बंद कर सकते हैं। इसमें प्रयुक्त होने वाली ट्रांसपेरेंसी को कम समय में कम लागत में तैयार किया जा सकता है तथा अनेक बार प्रयोग किया जा सकता है। तो जो ट्रांसपेरेंसी हम बनाते हैं वो कम समय में बन जाती है और कम लागत होती है, उसकी ज़्यादा महंगी नहीं पड़ती और उसे हम बार बार एक ट्रांसपेरेंसी को कई बार प्रयोग कर सकते हैं। इसकी ट्रांसपेरेंसी को हम सुरक्षित रख सकते हैं तथा भविष्य में इसका जब भी हमें आवश्यकता होती है तभी प्रयोग कर सकते हैं। एक ही ट्रांसपेरेंसी को अलग अलग टीचर भी प्रयोग कर सकते हैं। इसका प्रयोग, इस OHP का प्रयोग हम कक्ष, ऐसी कक्षा में भी कर सकते हैं जिसमें लाइट होती है, अंधेरा करने की जरूरत नहीं होती क्योंकि इसमें से काफ़ी प्रकाश निकलता है। इसका वजन हल्का होता है तो इसे लाना ले जाना आसानी होता है। तो इसके माध्यम से हम घटनाओं, कारखानों की कार्यप्रणाली आदि को छात्रों के समक्ष आसानी से दर्शा सकते हैं। तब ये हमारा OHP था, आसान सा पॉइंट है, एक बार में आपके समझ में आ जाएगा, लेकिन इसके थोड़े से नंबर आपको पढ़ने पड़ेंगे कि अपर्चर कितना बड़ा होता है, ट्रांसपेरेंसी का आकार कितना बड़ा होता है, ये इसका आकार कितना बड़ा होता है। तो ये तीन चार नंबर आपको पढ़ने पड़ेंगे, बाकी ये आसान है। लॉन्ग क्वेश्चन में आता है, आप इसे आसानी से अब लिख देंगे पेपर में। आई होप इस टॉपिक को अब आप समझ पाए होंगे। वीडियो आपको अच्छी लगी हो, आप इसे अपने B.Ed ग्रुप में दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। B.Ed की सभी सब्जेक्ट की इसी तरह से डेली रेगुलर क्लासेज लेने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Till then bye bye.